दसम पाश्या शिरीगुरु गोवें सेंग जी पाई जोग्य नू अपना पुत्तर समय देसन। उसनू हर वेले अपने नाल रख देसन। एक वार पाई जोग्य दे पिता गुरु साइब दे पास आहिते अरदास कीती के जेकर तो हड़ी किरपा होवे ता असी जोग्य दा व व्याकर वालवे। दसम पाश्या शिरीगुरु गोवें सेंग जी ने पाई जोग्य नू शुट्टी दे दती पर नाल ही उस दी प्रिख्या लेले एक सेख नू हुकम दे दिता ते किहा जोदो जोग्या दो तिन फेरे लेलवे ता उस दे हाथ वेच ए पत्तर दे देना उ यस वेच गुरु सेब ने उसनू तुरांत अनादपुर सेब ओन दा हुकम दिता सी जसनू वेके पाई जोग्य ने अपनिया लावादा एक फेरा वेच ही शड़ दिता ते तुरांत शिरी अनादपुर सेब नू रवान्ना हो गया पाई जोगा सिंग अपने मन ही मन वेच इस तरह दे विचार सोच दे सोच दे अनादपुर सेब नू वाद्दे जारे सी ता अगले देन गुरु दरबार वेच हाजर होना सी ते पाई जोगा सिंग ने अराम करनतों पहला बजार वेच टहलन वास्ते तुरपे नाडडड मन वेच विचार करें कि मेरे वर्गा शा करने अर्द 2 खूबसूर्त आर्धे ऊल्चार अर्षिंगार लगाके नजरी पही उस और तधी खूबसूर्ती देख्के चो यह सिंग दा मन डोल गया शट्धग皆さん कीता जोग्या जे तो गुरु जोगा ते आज तो गुरु भी तेरे जोगा जी में सत्गुर जी दी गुरुबानी वेच फर्मान है जेडा सिख एक वारी गुरु बाला बणके गुरु नल बचन बदता कर लेंदा है फिर सत्गुर लोग पर लोग वेच उस दे अंगसंग सहाई हुंदेने जोही जोगा सिंग वेच वादे कर दे दरवाजे अगे पुझा उत्थे उसनों पैरेदार पहरा दिन्दा दिखाई दिता जोगा सिंग वापस पर्त आया मया दा प्रवाब हजेवी जोगा सिंग दी बेर्ती उपर जापदा सी कोच समा उडी करन तो बाद जोगी सिंग ने फिर वेच वादे करवाल जान दा जतन किता अगो पैरेदार ने चाड़ पाई पलेया तू ता गुरू दा सिक जापदाई पर मुढ मुढ के वेच वादे दरवाजे ते की लेन आउदाई जोदो पैरेदार ने एन्नी गल कही ता जोगा सिंग दी मात तो माया दा प्रवावदूर होया ते अपनी इस गलती थे अंद्रों अंद्री पश्तों लगा रात पश्तावे वेच बेत गई ते अगले दिन गुरू दे चर्ना वेच हाजर होया सत्गुरा नू नमस्कार करके गुरू साहब दे नजदीक बैठ गया सत्गुर जी ने पाई जोगे सेंग नू संबोधन करके बचन कीता जोगा सिंग तू ता गुरू दा बचन मननवाला सिदकी सिक कहोंदा सी पर तू ता सारी रात वेचवा दे द्रवाजे मूरे साड़े कोड़ो पहरा दवोधा रहा ए तू की किता अंत सत्गुरा दे बचन सुन की पाई जोगा सिंग गुरू दे चर्नी टै गया ते मौफी मंगी कि हे दाता मैता माया दे जनजाल विच फस चला सी पर तुसी मेरे ते किरपा करके मैं नू इस जनजाल विचो बाहर कड के ले आई ते ऐसे ही तरह गुरू साइब ने पाई जोगे नू इस जनजाल विचो बाहर कड ले सी ते उसनू वाही गुरू दे लड़ लगन दा उपदेश दिता सो जेकर असी वे गुरू साइब दे बचनाते चलिये ता गुरू साइब हमेशा वास्ते साड़े अंग संग साहाई हुं देने सो जेकर आप जी नू साड़ी ए वीडियो चंगी लगी होवे ता आप जी साड़ी इस वीडियो नू वत्तवाद लाइक कमेंट शेर जरूर करें जी तनवाद